नजरें झुकी तो नजरों ने सुन ली, बात दरमियां मुद्दतों से नहीं हुई है। सियासत का दस्तूर निराला है। शह-मात की बिसात पर रंग बदलते प्यादों से पूरा खेल बिगड़ जाता है। गांधी परिवार की बेरुखी से आहत कैप्टन इस दफे पंजाब में कांग्रेस की जड़ों में मट्ठा डालना चाहते हैं। अपनी नई पार्टी की घोषणा करने से इन पहले कैप्टन भाजपा के नंबर दो अमित शाह से मिलना चाहते थे, पर कुछ कारणवश यह मुलाकात हो नहीं पाई। सूत्रों की माने तो इसके बाद भाजपा के राष्ट्रीय महासचिव तरुण चुग के माध्यम से कैप्टन पुत्र रनिंदर सिंह नंबर दो से मिलने में कामयाब हो गए। कहते हैं रनिंदर ने जोशी जोश में शाह से कह दिया कि उनकी नई पार्टी पंजाब की सभी 117 विधानसभा सीटों पर मजबूती से चुनाव लड़ना चाहती है। उनकी पार्टी इन तमाम सीटों पर मजबूत उम्मीदवार उतारेगी और उन्हें मजबूती से चुनाव लड़ने के लिए खुलकर आर्थिक मदद भी करेगी। यानी कहीं न कहीं कैप्टन पुत्र भगवा इरादों को अपनी महत्वाकांक्षाओं की उड़ान से लबरेज करना चाहते थे, पर राजनीति के चतुर चाणक्य शाह ने उन्हें समझाया कि उनकी नई पार्टी को सिर्फ उन्हीं सीटों पर फोकस करना चाहिए जहां उनका उम्मीदवार लड़ाई में हो और उस उम्मीदवार की हर तरह से मदद हो सकती है। दरअसल भाजपा चाहती है कि कैप्टन की नई पार्टी पंजाब लोक कांग्रेस ज्यादा से ज्यादा मात्रा में कांग्रेस बागियों को टिकट दे और उनके उम्मीदवार अगर अपने निर्वाचन क्षेत्र में सात से दस फीसदी वोट पाने में भी कामयाब हो जाते हैं तो वहां कांग्रेस का खेल बिगड़ सकता है। पर कैप्टन की किसी भी प्रकार की मदद से पहले भाजपा की शर्त है कि कैप्टन की उम्मीदवार को सीधी लड़ाई में होना चाहिए। इसके पहले जब कैप्टन अमित शाह और पीएम से मिले थे तो उन्होंने तब दावा किया था कि उनके पास अट्ठाईस कांग्रेसी विधायकों का समर्थन प्राप्त है और वे पार्टी छोड़ने को तैयार बैठे हैं, जबकि शाह को पहले ही खुफिया जानकारी मिल चुकी थी कि कांग्रेस का कोई भी निर्वर्तमान विधायक कांग्रेस छोड़ने को राजी नहीं। शायद यही वजह है कि भाजपा कैप्टन के साथ अपना हर कदम फूंक फूंक कर आगे बढ़ा रही है। पार्टी और उसके नियंता जानते हैं कि फिल वक्त कैप्टन बेहद उत्साह में है, बड़ी बातें सोच और बोल रहे हैं, पर राजनीति तो संभावनाओं का खेल है। भाजपा ये बखूबी समझती है कि पंजाब में उसके पास खोने के लिए कुछ भी नहीं है, जबकि पाने के लिए तो कैप्टन और बादल दोनों ही उनके ही खिलाड़ी हैं।
हमारे वीडियोस को देखने के बाद लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।